प्यारे बच्चों, देखिए, आज हम आपकी आकृति की किताब में आपका जो पार्ट एक है, जिस पर कविता दी है, पार्ट एक झूला, आज हम उस पार्ट का अभ्यास कर रहे हैं। देखिए, अभ्यास कार्य क्या है? ये है, देखिए। किस तरह करेंगे? चलिए सीखते हैं। देखिए, सबसे पहले देखिए प्रश्न संख्या दो। ध्यान से पढ़ेंगे सारे बच्चे। सही उत्तर पर सही, यानी कि ये सही का चिन्ह लगाओ। देखिए, जैसा कि आपका पहला प्रश्न है, क, बच्चा झूला लगाने के लिए किससे कह रहा है? आपने कविता पढ़ी है, कविता याद भी की होगी तो आपको अच्छे से पता होगा जो बच्चा है वो कविता झूला लगाने के लिए किससे कह रहा है। तो यह हमारे चार विकल्प है। पहला है चाचा से, दूसरा है मामा से, तीसरा है अम्मा से और चौथा है पापा से। तो बताइए बच्चा जो है झूला लगाने के लिए किससे कह रहा है? अम्मा से कह रहा है ना? तो हम अम्मा के सामने यानी कि इस वाले बॉक्स में सही का चिन्ह इस तरह से लगा देंगे और बाकी के जो बॉक्सेस हैं उनको इसी तरह ब्लैंक छोड़ देंगे। ठीक? अब एक और देखते हैं, देखिए ख वाला। बच्चा क्या छूने के लिए कह रहा है? तो देखिए बच्चा आसमान छूने के लिए कह रहा है, बादल छूने के लिए कह रहा है, पेड़ छूने के लिए कह रहा है या सूरज छूने के लिए कह रहा है? आपने कविता पढ़ी है तो बच्चा कहता है आसमान को मैं छू लूँगा, तो वो आसमान छूने के लिए बोल रहा है। तो हम आसमान के सामने सही का चिन्ह लगा देंगे और बाकी के जो बॉक्स हैं उन्हें छोड़ देंगे। इसी तरह आपको ये गा वाला खुद से करना है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या तीन, वो वाला आप खुद करोगे। तुक मिलाकर शब्द बनाओ। आप तुक वाले शब्द तो जानते हो ना, जैसे कल, कल का तुक वाला शब्द जल, हल, थल, बल। अब पानी, पानी का रानी, नानी, है ना। इसी तरह इन शब्दों के भी इधर तुक वाले शब्द हैं, तो सही वाला आपको मिलाना है। जैसे झूला, अब झूला का बढ़कर नो, करती नो, फल नो, फूला, झूला फूला। तो झूला का जो तुक वाला शब्द है वो है फूला और इसको हम इससे मिला देंगे। उसी तरह चढ़कर बढ़कर, अरे ये तो शुरू में मिल गया, तो चढ़कर को मिला देंगे बढ़कर। समझ आया ना? तो बाकी के जो हैं वो आप खुद से पढ़ करके प्रॉपर इसको करोगे। तो अब आपका होमवर्क है, आपको पृष्ठ संख्या 25 और छब्बीस पर प्रश्न संख्या दो और प्रश्न संख्या तीन अपनी किताब में ही करनी है। ठीक है बेटा?